वो बेहद महत्वपूर्ण है कि आने वाले दिनों में असर्शन बढ़ने वाला है, वो ताइवान हो या तिब्बत हो। लेकिन एक बात मैं ये समझना चाहता हूं, मैं आपके पास आ रहा हूं डिन्नी साहब, कि ये असर्शंस कितने हों, क्योंकि असर्शंस पहले भी हुए हैं। क्या यूनाइटेड नेशंस में वो कंट्रीज, वो बड़ी बड़ा बड़ी तादाद है उन कंट्रीज की जिन्होंने अभी तक ताइवान को रिकॉग्नाइज करना है, क्या वो बदलेगा? अब देखिए, अब यहां पर सुरक्षा परिषद में भारत का भी शामिल होना, क्या सिनेरियो अब चीजें ऐसी बदलेंगी कि वो बदलाव समझ में आए और महसूस हो, या वैसे ही होंगी जैसा होता रहा है और लुका छिपी का खेल जैसा दिखता रहा है?
दिनेश जी, सबसे पहले तो सभी आपके आपको और आपके जो व्यूअर्स हैं सबको एक नए साल की शुभकामनाएं। मैं एक इसी आपका जो क्वेश्चन है उसी का रेलेवेंस में एक हाइपोथेसिस रखना चाहता हूं। वो यह है कि जिस तरह से भारत और चीन के बीच में लद्दाख में जो इश्यू हो रहे हैं, मेरा ये मानना है कि उसी तरह से चाइना और अमेरिका का साउथ चाइना सी में होगा। और इसके लिए मैं तीन पॉइंट्स रखना चाहूंगा। सबसे पहले, जैसे आपने बहुत ही अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया दैट जो मीडियन लाइन है वहां पर कोई क्लियर डिमार्केशन नहीं है कि किसका एरिया कितना है। दोनों ही, चाइना भी बोलता है अपना एरिया जहां पर जहां तक, जैसे वो बोल रहा है नाइन डैश लाइन, और जहां तक वो क्लेम कर सकता है क्लेम कर रहा है, और बाकी तमाम देश उसको मानता नहीं है। तो ये एक, एक अनडिमार्केटेड समुद्र में एक ऐसा स्थिति है। नंबर दो पॉइंट, अगर हम कुछ एक आंकड़े देखें, पिछले पिछले साल दैट इज 2019 में तेरह बार यूएस के नेवी ने वहां से ट्रांजिट किया है। उससे पहली उससे पहले साल नौ बार, और 2016 में जब ट्रंप आए थे 12 बार, और मैं ओबामा का अगर देखूं तो 2015 में 11 बार और 13 में 11 बार। तो कहने का मतलब है चाहे ओबामा हो चाहे ट्रंप हो, कम से कम 10 से 11 बा, बार साल में वहां से ट्रांजिट कर रहे हैं। मतलब हर महीने में तकरीबन एक बार अपना शो ऑफ स्ट्रेंथ जरूर कर रहा है, यानी हमेशा वो एरिया बॉयल रहा है। इसी तरह से चाइना और इंडिया के साथ में भी हमेशा पेट्रोलिंग जाता रहता और हादसे होते रहते। थर्ड पॉइंट, जो आपने एक बहुत अच्छी बात कही थी, हिडन इंटरेस्ट, चाइना का दबाने के लिए अमेरिका हमेशा इसको एक ऐसा एक बॉइलिंग करके रखेगा, और बॉइलिंग करके रखने का फायदा उनको ऐसे होगा कि चाइना को हमेशा ही डिफेंसिव में रख सकते हैं। और यहां आपका जो क्वेश्चन है उसका भी रेलेवेंस आता है कि अगर इसी तरह से बॉयल होते हुए एक्सीडेंटल कोई एक हादसा होता है तो डेफिनेटली यूएन और बाकी लो, लोग आएंगे। तब तक मेरा ये मानना है कि कोई इसमें कोई ज्यादा रोल प्ले नहीं करने वाला।